So hello and welcome back guys, this is Prabhat Thakur and welcome back to our YouTube channel Indian Programmer. तो बेसिकली आज हम लोगों ने शुरू किया है numpy complete tutorial का ये सीरीज़, और इस सीरीज़ के एंड तक हम लोग ये श्योर करेंगे कि आपको numpy जो है वो कंप्लीटली आ जाए, आप numpy में कोड कर पाएँ, आप numpy के कॉन्सेप्ट्स को ईजिली सीख पाएँ और उनको इम्प्लीमेंट कर पाएँ अपने, uh, we can say code के अंदर और अपने, uh, डेली लाइफ के अंदर। सो बेसिकली हम लोग ये श्योर भी करेंगे कि आप लोगों को जो numpy है वो एक सिस्टमेटिक वे में हम लोग आपको दें, हम लोग आपको numpy इस वे से सिखाएं कि आपको क्लियर रहे कि हम लोग क्या-क्या सीख रहे हैं। क्योंकि जनरली जब हम कोई, अ, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज या फिर कोई लाइब्रेरी सीखते हैं किसी भी, अ, we can say language का, या फिर किसी भी पार्ट को हम लोग सीखते हैं कोडिंग के अंदर, तो हम लोगों को एक काफ़ी क्लियर चीज़ होनी चाहिए कि हम लोग सीख क्या रहे हैं। बेसिकली जनरली हम लोग चल, सीखते चले जाते हैं लेकिन हमें ये नहीं पता होता कि हम सीख क्या रहे हैं। तो हम लोग आपको एक बेसिक अप्रोच के साथ सिखाएंगे, आपको एक सिस्टमेटिक अप्रोच के साथ सिखाएंगे कि numpy को आपको शुरू कहाँ से करना है, आप क्या-क्या सीखेंगे इस पर्टिकुलर प्लेलिस्ट के दौरान और आपको numpy के अंदर क्या-क्या चीज़ें सीखने को मिलेंगी। ओके, सो नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सबसे पहले इस पर्टिकुलर सीरीज़ के इंडेक्स के बारे में। ठीक है, तो इसका जो इंडेक्स होने वाला है वो है सबसे पहले what is numpy, numpy होता क्या है, why use numpy। मतलब इस पर्टिकुलर वीडियो के अंदर हम लोग ये चार चीज़ों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, what is numpy, why use numpy, numpy code base और when should you start using numpy। मतलब आपको इन चार चीज़ों के बारे में इस वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा। नेक्स्ट वीडियो से हम लोग numpy को इंस्टॉल करना सीखेंगे और उसके बाद हम लोग numpy को और ज़्यादा एक्सप्लोर करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं basically what is numpy। So NumPy is basically a Python library used for working with arrays. मतलब numpy एक Python का लाइब्रेरी है जो arrays के साथ काम करने में, uh, we can say use होता है। सो बेसिकली आप जो लिस्ट है, दे-, देखो Python के अंदर लिस्ट भी हो सकती है उस काम को एफिशिएंटली करने के लिए, लेकिन लिस्ट जो है ना वो काफ़ी स्लो है। तो numpy जो है वो आपको काफ़ी बेटर स्कोप प्रोवाइड करता है लिस्ट के ही काम को काफ़ी फास्ट करने का। इसके अंदर अपने फंक्शंस भी हैं जिसमें आप linear algebra पे काम कर सकते हो, आप fourier transformation पे काम कर सकते हो, आप matrices पे काम कर सकते हो। काफ़ी वाइड रेंज ऑफ एप्लीकेशंस आपको प्रोवाइड करती है। NumPy को क्रिएट किया गया था 2005 में by Travis Oliphant. Travis Oliphant ने 2005 में numpy को क्रिएट किया था। ये एक open source project है और आप इसको फ्रीली यूज कर सकते हो अपने मशीन के ऊपर। NumPy का मतलब है Numerical Python। आपको अगर फुल फॉर्म पूछने को आए तो आप Numerical Python बता सकते हैं, Numerical Python इसका मतलब है। और जितने भी न्यूमेरिकल ऑपरेशंस आप arrays पे परफॉर्म कर सकते हो, बेसिकली उनको यूज करने के लिए आप एफिशिएंटली numpy को यूज कर सकते हो। ठीक है, तो नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं सबसे पहले why use numpy। जो क्वेश्चन अराइज होता है वो है कि मैं numpy का ही यूज़ क्यों करूं जब मेरे पास Python list है, मेरे पास इतने एफिशिएंट सोर्सेज है, मैं numpy का यूज़ क्यों करूं। तो in Python we have list that serve the purpose of arrays but they are slow to process. देखो हमारे पास Python में लिस्ट है जो आपको काफ़ी wide range of applications provide करती हैं, आप उनमें काफ़ी सारी चीज़ों को काफ़ी इजीली कर सकते हो, लेकिन हम उनके ऊपर numpy के arrays को क्यों यूज़ करें।
तो जो numpy के arrays हैं वो 50 गुना ज़्यादा तेज़ हैं आपके वी कैन से Python के लिस्ट से, तो इसलिए भी आपको numpy के arrays यूज़ करने चाहिए। The array object in numpy is called N D array. ये चीज़ आपको ध्यान रखने वाली है। ये वैसे हम लोग डिस्कस भी करेंगे आने वाले उसमें, तो उसमें ज़्यादा टेंशन लेने की कोई बात नहीं है। बेसिकली इसके पीछे का रीज़न ये है जो मैं आपको समझाना चाहता हूँ वो ये कि जो एरे ऑब्जेक्ट है numpy के अंदर उसको हम लोग एन डी एरे बोलते हैं, और ये आपको काफ़ी सपोर्टिंग फंक्शंस प्रोवाइड करता है जो आपको काफ़ी ईज प्रोवाइड करता है एन डी एरे के साथ काम करने के लिए। और arrays data science के अंदर देखो, जब आप, आ, Python सीखने के बाद data science की तरफ बढ़ते हो तो NumPy is a must part, ठीक है। तो NumPy आपके लिए पहली लाइब्रेरी भी प्रूव हो सकता है जो आप सीखना चाहते हो, आ, we can say data science को, आ, इंप्लीमेंट करने के लिए। लेकिन data science के अंदर NumPy काफ़ी फ्रीक्वेंटली यूज़ होता है, arrays काफ़ी फ्रीक्वेंटली यूज़ होते हैं, और जहाँ पे स्पीड और रिसोर्सेज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप लिस्ट को यूज़ करने बैठोगे data science के अंदर तो वहाँ पे काफ़ी स्लो हो जाएगा आपका प्रोसेस। तो ऐसे में आप लोग numpy का यूज़ करके प्रोसेस को काफ़ी फास्टन कर सकते हो और arrays का यूज़ करके numpy की प्रोसेस को स्पीडीली और काफ़ी एफिशिएंटली आप we can say perform कर सकते हो। सो नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं where is the NumPy code base. NumPy का कोड बेस कहाँ पे है? तो सोर्स कोड जो है वो NumPy का वो GitHub पे लोकेटेड है, GitHub की इस रेस्पिरेटरी पे, जिसका आपका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर भी प्रोवाइड कर दूंगा, आप वहां जाके इसको चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं when should you start using NumPy। आप NumPy को यूज करना कब स्टार्ट कर सकते हैं? तो NumPy आपके लिए ग्रेटर कैंडिडेट होगा, एक अच्छा कैंडिडेट होगा as a first library to explore after gaining basic comfort with Python environment. Python को सीखने के बाद, बेसिक Python को सीखने के बाद NumPy आपके लिए एक अच्छा कैंडिडेट प्रूव हो सकता है as a first library. Python की पहली लाइब्रेरी आप NumPy सीख सकते हो। NumPy को सीखने के बाद आपके पास लॉजिकल चॉइसेस होंगी अपनी data science स्किल्स को ग्रो करने के लिए, जैसे आप साइंटिफिक कंप्यूटिंग कर सकते हैं, साइंटिफिक कंप्यूटिंग कैपेबिलिटीज़ को ला सकते हैं साइपाई का यूज़ करके, आप पेंडास का यूज़ कर सकते हैं। इन शॉर्ट अगर हम बात करें तो Python को सीखो, फिर NumPy को सीखो, फिर साइपाई या पांडास में से आप कोई एक चीज़ सीख सकते हो, ठीक है। तो Python सीखने के बाद NumPy आपके लिए सबसे पहला कैंडिडेट हो जाता है और काफ़ी ज़्यादा we can say ये एक कन्वीनियंट अप्रोच भी रहता है आपके लिए, क्योंकि इसमें ज़्यादा चीज़ें आपको करनी नहीं पड़ती और NumPy को सीखने के बाद आप pandas को या SciPy को ईजिली इंप्लीमेंट कर सकते हो, ठीक है। सो आज का ये वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं। इंट्रोडक्टरी वीडियो काफ़ी लेंदी हो जाएगा नहीं तो। और अगर आपको अगले वीडियोस काफ़ी जल्दी जल्दी चाहिए तो इस वीडियोस पे आपको काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स दिखाना पड़ेगा। आप, आप लाइक कीजिए इस वीडियो को, कमेंट कीजिए इसके कमेंट सेक्शन में जो भी आपको लगता है इस पर्टिकुलर कोर्स के रिगार्डिंग, जो आप अपने सजेशंस देना चाहते हो या फिर आप कुछ भी वी कैन से बताना चाहते हो इस कोर्स को लेके, आप कमेंट कीजिए कमेंट सेक्शन में। We heartily welcome your comment and thank you so much for watching the video.